shahrukh khan के बर्थडे के मौके पर उनकी Pathaan का टीजर लॉन्च किया गया और टीजर के साथ साथ फिल्म की रिलीज डेट भी लॉन्च कर दी गई है। 25 जनवरी 2023 को ये फिल्म रिलीज होने जा रही है। shahrukh चार साल बाद फिर से कोई फिल्म लेकर आ रहे हैं और इस फिल्म के टीजर के साथ ही लोगों ने shahrukh को प्यार तो दिया, लेकिन साथ ही कह दिया कि चार साल बाद आ रहे हैं, फिर भी कॉपी पेस्ट काम ला रहे हैं। shahrukh की फिल्म के कई सीन्स को लोगों ने कंपेयर किया है यशराज फिल्म्स की दूसरी फिल्मों से और कहा है कि इसमें कई सारे सीन्स ऐसे हैं जिन्हें ट्रू कॉपी किया गया है, ऐसे के ऐसे छापा गया है। लोगों ने कहा है कि shahrukh की Pathaan में कुछ भी नया नहीं है। shahrukh की Pathaan के कुछ पार्ट्स टाइगर जिंदा है से लिए गए, कुछ पार्ट्स वॉर से लिए गए हैं और कुछ पार्ट्स साहो से लिए गए हैं। लोगों ने हवा में ही ये बात नहीं की है, बल्कि shahrukh की Pathaan के टीजर के सीन्स को उन फिल्मों के सीन्स से कंपेयर किया है, साथ में उन फिल्मों के पिक्चर्स भी लगाए हैं और हूबहू देखकर लगता है कि हाँ, वाकई में हर सीन तो कॉपीड है। एक यूजर ने कहा कि SRK तुम इस तरह की फिल्में करो ही मत, तुम्हें क्या बना दिया है। फिल्म के अंदर एक इमोशनल सीन है, उसको भी टाइगर जिंदा है से कॉपी किया गया है। कुछ लोगों ने कहा कि वॉर से तो बहुत सारे सीन्स कॉपी किए गए हैं, घुंघरू टूट गए और बाइक सीन, ये तो हूबहू वॉर के हैं। वहीं एक और यूजर ने कहा कि लिटरली हर एक सीन कॉपीड है, यशराज फिल्म से ये उम्मीद नहीं थी। वेल, ये सीन्स और ये पिक्चर्स देखकर वाकई में लगता है कि Pathaan का बहुत कुछ हिस्सा कॉपीड है और अगर ये सच है तो फिर ये बात भी सही है कि यशराज बैनर ने क्या कॉपी पेस्ट काम करना शुरू कर दिया है। क्या Pathaan फिल्म का बजट पूरी तरीके से इनके पास नहीं था? क्या इन्हें चार साल में भी क्रिएटिविटी का टाइम नहीं मिला? क्या कोविड के दौरान जब फिल्म पोस्टपोन पे पोस्टपोन होती रही तब भी क्रिएटिव टीम सोच नहीं पाई कि इस तरह से सीन्स उठाकर डाल दिए गए हैं, थोड़ा टाइगर जिंदा है, थोड़ा वॉर और थोड़ा साहो डाला और बन गई Pathaan. कुछ इस तरीके से अब shahrukh की Pathaan भी एक्सपोज हो चुकी है। लोगों को जरा भी इंटरेस्ट नहीं आया इस फिल्म के टीजर को देखकर।